hello friends, Bioworld में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम हिंदी के क्वेश्चन लेकर आए हैं और हिंदी में अनेक शब्द का जो एक शब्द होता है उनका क्वेश्चन लेकर आए हैं, क्योंकि एग्जाम में एक क्वेश्चन अनेक शब्द के एक शब्द से क्वेश्चन रहते हैं। तो इस वीडियो में हम नंबर ऑफ क्वेश्चन तीस पैंतीस देखेंगे, तो आप लोग वीडियो के लास्ट तक देखते रहिए और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा। तो चलिए देखते हैं आज का क्वेश्चन।
पहला क्वेश्चन है, जो कुछ नहीं जानता है, जो कुछ नहीं जानता है उसे अज्ञ बोलते हैं, जो जानता है उसे सुविज्ञ, और जो सब कुछ जानता है उसे सर्वज्ञ। इकतीस नंबर क्वेश्चन है, धरती और आकाश के बीच का स्थान, धरती और आकाश के बीच का स्थान को क्या बोलते हैं? अंतरिक्ष बोलते हैं। तो इकतीस का हो गया सी। चलिए बत्तीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। बत्तीस नंबर क्वेश्चन है, जिसे बुलाया ना गया हो, जिसे बुला, बुलाया ना गया हो, बिन बुलाए आए हो, उसे क्या बोलते हैं? अनाहूत। तो बत्तीस का आंसर हो गया बी। चलिए तैंतीस नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं अब। तैंतीस नंबर क्वेश्चन है, जिसका ज्ञान इंद्रियों द्वारा ना हो, जिसका ज्ञान इंद्रियों द्वारा ना हो उसे क्या बोलते हैं? अगोचर। ठीक है, और जिसका ज्ञान इंद्रियों द्वारा हो उसको गोचर। चलिए अब चौंतीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चौंतीस नंबर क्वेश्चन है, जिसने विवाह ना किया हो, जिसने विवाह ना किया हो उसको क्या बोलेंगे? अविवाहित। ठीक है, विदुर नहीं बोलेंगे। उसके बाद पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, जो मोक्ष पाना चाहता हो, जो मोक्ष पाना चाहता हो उसे क्या बोलेंगे? मुमुक्ष। तो पैंतीस का आंसर हो गया बी। चलिए छत्तीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। छत्तीस नंबर क्वेश्चन है, जिसके समान कोई दूसरा ना हो, जिसके समान कोई दूसरा ना हो उसे बोलेंगे अद्वितीय, और जिसके तुलना में कोई ना हो उसे बोलेंगे अतुलनीय। ठीक है, अगर तुलना वाली बात हो तब आएगी अतुलनीय। उसके बाद सैंतीस नंबर क्वेश्चन है, जो आदर करने योग्य हो, आदर करने योग्य को क्या बोलते हैं? आदरणीय। तो सैंतीस का आंसर हो गया बी। चलिए अब अड़तीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, जो संसार का संहार करता हो, जो संसार का संहार करता है उन्हें क्या बोलते हैं? प्रलयंकर। ठीक है, उसे क्या बोलते हैं? प्रलयंकर। उसके बाद उनचालीस नंबर क्वेश्चन, जो पहले कभी घटित न हुआ हो, जो पहले कभी घटित ना हो हुआ हो उसे क्या बोलते हैं? जैसे घटित मतलब हो चुका है और अ लगा दे तो अघटित मतलब घटित नहीं हुआ। तो डी नंबर ऑप्शन देखिए, अघटित। तो उनचालीस का आंसर हो जाएगा डी। चलिए चालीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चालीस नंबर क्वेश्चन है, जहाँ नदियों का मिलन हो क्या बोलते हैं? संगम। और एक गाना निकला हुआ था, ऋषि कपूर का ही था शायद, बोल रहा था बोल संगम होगा कि नहीं, याद है आपको? तो वही मिलन की बात हो रही है। ठीक है, उसके बाद चलिए इकतालीस नंबर क्वेश्चन है, जो दूसरों के अधीन हो, जो दूसरों के अधीन हो मतलब उसके अंदर हो, क्या बोलते हैं? पराधीन।
ठीक है, इसमें थोड़ा सा सोचना रहता है, अगर थोड़ा सा आप सोच लीजिएगा तो अपने आप ही चारों ऑप्शन में से आप चूज कर लीजिएगा। ठीक है, तो आप लोग लास्ट तक बने रहिए और कॉपी पेन पे जो आप लोग पहली बार क्वेश्चन देख रहे हैं उसको नोट कर लीजिएगा और जो क्वेश्चन आप लोग को हो उसका रिवीजन कर लीजिएगा। चलिए बयालीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। बयालीस नंबर क्वेश्चन है, जो अभी तक ना आया हो, जो अभी तक आया ही नहीं उसको क्या बोलेंगे? अनागत। ठीक है, तो बयालीस का आंसर हो गया बी। तैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, जिसे कठिनाइयों से प्राप्त किया जा सके, जिसे कठिनाइयों से प्राप्त किया जा सके उसे क्या बोलेंगे? दुष्प्राय। ठीक है, सुलभ अगर जो आसानी से प्राप्त किया जा सके उसे सुलभ बोलेंगे, जो राह कठिन हो उसे दुर्गम बोलेंगे। ठीक है, और जो राह आसान हो, अगर राह की बात हो, रास्ता की बात हो, वहाँ पर दुर्गम और सुगम लगेगा। ठीक है, और जो कठिनाई से प्राप्त किया जा सके उसे दुष्प्राय बोलेंगे। चलिए अब चौवालीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चौवालीस नंबर क्वेश्चन है, मूल्य घटाने का कार्य, मूल्य घटाने का कार्य क्या कहलाता है? अवमूल्यन। तो बयालीस का आंसर हो गया, सॉरी चौवालीस का आंसर हो गया बी। संक्रमण होता है कि कोई चीज़ देखते हैं आप सड़क किनारे संक्रमण जो रहता है वही अधिकार जो कर लेना वही संक्रमण कहलाता है। और दुर्लभ जो आसानी से ना मिले उसे दुर्लभ बोलते हैं। उसके बाद पैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, जो काल से परे हो, जैसे भूतकाल, भविष्यकाल और वर्तमान काल होते हैं ना, इन सभी से जो परे हो उसे क्या बोलते हैं? कालातीत। और महादेव को भी कालातीत बोलते हैं। उसके बाद चलिए छियालीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। छियालीस नंबर क्वेश्चन है, जिसकी परिभाषा देना संभव न हो, मतलब जिसका परिभाषा ना हो या ना देना हो उसे क्या बोलेंगे? अपरिभाष्य। और जिसका परिभाषा देना संभव हो उसे क्या बोलेंगे? परिभाषित। ठीक है, उसके बाद चलिए सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, ग्रंथ के वे बचे हुए अंश जो प्रायः अंत में जोड़े जाते हैं, ग्रंथ के वे बचे हुए अंश जो प्रायः अंत में जोड़े जाते हैं उसे क्या बोलते हैं? तो उसे शेष ही बोलेंगे ना, बाद में जो बचेगा। उसके बाद चलिए अड़तालीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है, जो पीछे चलता हो, जो पीछे चलता हो, तो पहला ऑप्शन है अग्रज, अग्रज मतलब होता है बड़ा, ठीक है। अग्रदूत मतलब आग, दूत जो आगे चल करके कोई चीज़ देखता हो रास्ते में क्या है नहीं है। और अनुचर मतलब आपके अनुयायी आपके पीछे रहकर चले, तो वो हो जाएगा अनुचर, आपके पीछे चलने वाला, जो पीछे चलता है। उसके बाद उनचास नंबर क्वेश्चन है, जो भयभीत ना हो, जो भयभीत ना हो उसे क्या बोलेंगे? निर्भय। ठीक है, और जो भयभीत होगा वो क्या होगा? भय।
उसके बाद पचास नंबर क्वेश्चन देखते हैं। पचास नंबर क्वेश्चन है, जिसकी पत्नी जीवित ना हो, जिसकी पत्नी जीवित ना हो उसे क्या बोलेंगे? चलिए यहाँ पर एच डब्ल्यू दे रहे हैं, ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है। और जिसका पति ना हो उसे, उस औरत को विधवा बोलते हैं, और जिसकी पत्नी ना हो उस पुरुष को क्या बोलेंगे, ये यहाँ पर पूछा गया है। चलिए इक्यावन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। जो बीत चुका हो, जो बीत चुका हो उसे क्या बोलते हैं? अतीत, ठीक है। चलिए अब बावन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। बावन नंबर क्वेश्चन है, जो दिखाई ना पड़े, जो दिखाई ना पड़े, दृश्य मतलब होता है दिखना, ठीक है। कोई दृश्य है आप देख रहे हो, कोई चीज़ है वो देख रहे हो आप, तो वो हो गया दृश्य, और जो आपको नहीं दिखाई दे रहा वो क्या हो जाएगा? अदृश्य, ठीक है। तो बावन का आंसर हो गया डी। चलिए तिरपन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तिरपन नंबर क्वेश्चन है, जिससे भुलाया ना जा सके, याद रखना होता है स्मरण, ठीक है, और भुलाना होता है विस्मरण, और अविस विस्मरण हो गया तो वो हो गया भुलाया ना जा सके, ठीक है। तो तिरपन का आंसर हो गया बी। चलिए चौवन नंबर क्वेश्चन देखते हैं अब। चौवन नंबर क्वेश्चन है, जहाँ पृथ्वी और आकाश मिले दिखाई दे। अगर आप देखिएगा तो एक अंतिम छोर पे लगेगा कि पृथ्वी और आकाश दोनों नज़दीक हैं, उसे क्या बोलते हैं? क्षितिज। तो चौवन का आंसर हो गया ए। चलिए पचपन नंबर क्वेश्चन है, जिसमें ममता ना हो, जिसमें ममता ना हो, जिसमें ममता होता है उसे बोलते हैं वात्सल्य, और जिसमें ममता ना हो उसे बोलते हैं निर्मम। तो पचपन का आंसर हो गया सी। चलिए छप्पन नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं अब। छप्पन नंबर क्वेश्चन है, जो नीचे लिखा गया है, ऐसा क्वेश्चन रहता है आप लोग को, ऊपर में लिख देता है कि निम्नलिखित में से आ, सत्य को चुनिए, ठीक है। चार ऑप्शन रहता है नीचे से, उसको चूज करना होता है। तो क्या रहता है निम्नलिखित मतलब क्या होता है, नीचे लिखे गए। तो यहाँ पर क्या नंबर, छप्पन नंबर क्वेश्चन क्या है, जो नीचे लिखा गया उसको क्या बोलेंगे एक शब्द में, तो उसे बोलेंगे निम्नलिखित। तो छप्पन का आंसर हो गया ए। सत्तावन नंबर क्वेश्चन है, जानने की इच्छा रखने वाले, जानने की इच्छा रखने वाले को क्या बोलते हैं? चलिए ये एच डब्ल्यू में दे रहे हैं, ठीक है। अच्छा अच्छा क्वेश्चन सब एच डब्ल्यू में दे रहे हैं आज, ताकि आप लोग के एग्जाम के लिए याद रहे आप लोग से, ठीक है। गलत सही जो भी हो आप लोग आंसर जरूर कीजिएगा। और पेड क्लास में जितने भी स्टूडेंट हैं सारे टेस्ट के लिए तैयार हो जाइए, ठीक ठीक है, क्योंकि इस बार नंबर ऑफ क्वेश्चन बहुत ज़्यादा रहने वाली है, ठीक है। चलिए अब अट्ठावन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। अट्ठावन नंबर क्वेश्चन है, जिसका वर्णन ना किया जा सके, जिसका वर्णन ना किया जा सके उसको क्या बोलते हैं? व्याख्यान। जिसका वर्णन किया जा सके उसको बोलते हैं व्याख्यान, ठीक है। उसके बाद जिसका वर्णन ना किया जा सके उसको बोलते हैं वर्णा वर्णातीत, ठीक है। तो अट्ठावन का आंसर हो जाएगा ए। उसके बाद उनसठ नंबर क्वेश्चन है, जो कभी नहीं मरता, जो कभी नहीं मरता उसके लिए एक शब्द कौन सा प्रयोग करेंगे? चलिए ये भी एच डब्ल्यू में दे रहे हैं, ठीक है। थोड़ा दिमाग पे जोर लगाइएगा, हो जाएगा।
उसके बाद साठ नंबर क्वेश्चन है, जो ऊपर कहा गया हो, ऊपर कहा गया, ऐसा कभी बार क्वेश्चन देखते होंगे जिसमें लिख देता है उपयुक्त दिए गए विकल्पों में सही को चुनिए। उपयुक्त मतलब ऊपर दिए गए विकल्प को क्या करना है, चुनना है, ठीक है। तो साठ का क्या हो जाएगा आंसर? देखिए यहाँ पर थोड़ा सा मात्रा का भी अंतर कर दिया, उपयुक्त कर दिया है, उपयुक्त कर दिया है, ठीक है। तो आप लोग को चूज करना है कि इनमें कौन सही है। चलिए ये भी एच डब्ल्यू में देते हैं, ठीक है। उपयुक्त होगा लेकिन दोनों में से कौन सही है आपको चूज करना है। तो अभी तक तीन होमवर्क मिल चुका है। चलिए अब इकसठ नंबर क्वेश्चन देखते हैं। इकसठ नंबर क्वेश्चन है, जो केवल फल खाकर रहता हो, वो मतलब इधर साग सब्जी कुछ नहीं खाता हो, सिर्फ फल खाकर रहता हो, उसे क्या बोलेंगे? डी नंबर ऑप्शन पढ़िए, फलाहारी, ठीक है। उसके बाद बासठ नंबर क्वेश्चन है, जिसकी सीमा ना हो, जिसकी कोई सीमा मतलब लिमिट होता ना कि तुम लिमिट में रहो या यहाँ से यहाँ तक हमारी सीमा है, इसके बाद दूसरा का खेत आता है, तो उसके लिए कौन सा एक वर्ड यूज करेंगे आप? चलिए ये भी एच डब्ल्यू में है, ठीक है। उसके बाद चलिए तिरसठ नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तिरसठ नंबर क्वेश्चन है, गोद में सोने वाली स्त्री, ओए होए, गोद में सोने वाली स्त्री को क्या बोलते हैं? अंकसायनी, ठीक है। तो तिरसठ का आंसर हो गया डी। उसके बाद चलिए चौंसठ नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चौंसठ नंबर क्वेश्चन है, जो शत्रु की हत्या करता है, जो शत्रु की हत्या करता है उसको क्या बोलेंगे? शत्रुघ्न। और जो जिसका कोई शत्रु ना हो उसे क्या बोलते हैं? अजात शत्रु, ठीक है, जिसका कोई शत्रु ना हो। और निर्दयी का तो आप लोग जानते होंगे। उसके बाद पैंसठ नंबर क्वेश्चन है, हिसाब किताब की जांच करना, इसके लिए एक शब्द की अगर आपको पूछे कि एक शब्द को यूज कीजिए तो आप कौन सा शब्द यूज कीजिएगा? चलिए ये भी एच डब्ल्यू में, तो हमको लग रहा है कि पाँच एच डब्ल्यू हो गया आप लोग के लिए। तो आप लोग ऐसा कीजिए कि सभी का नंबरिंग करके एक ही कमेंट में सारे का पहले पूरा वीडियो देख लीजिएगा, उसके बाद जो जो एच डब्ल्यू है आप लोग याद करके और एक ही कमेंट में सारा आंसर कर दीजिएगा, ठीक है। अगर अलग-अलग भी करें तो नंबर ज़रूर कर दीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।